हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Great Plates में। तो कैसे हैं आप लोग? तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं आलू को स्टफ़ करके खस्ता कचौरी। तो सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पे पैन रखेंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ खड़ा धनिया, थोड़ा सा जीरा और इसके साथ है सौंफ, जीरे के साथ सौंफ मिक्स है और चार से पाँच काली मिर्च। और इसमें मैंने डाले हैं दो खड़ी लाल मिर्च। इन सबको हमें थोड़ा सा रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे इसको, बस थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और गैस को बंद करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये रोस्ट हो चुका है, तो यहीं पे हम गैस को बंद कर रहे हैं। अब इन मसालों को हम कूट लेंगे, या आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं। मैं इसको कूट के बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने फिर से गैस पे पैन रख दिया है और इसमें मैंने डाला है ऑयल। अब यहाँ पे ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, तो अब हम इसमें डाल रहे हैं जो मसाले मैंने रोस्ट करके रखे हुए थे, उसको बारीक कूट लिया था मैंने, तो वो मैं डाल रही हूँ। तो बस इसको हम एक बार चला लेंगे और इसके साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ हींग। तो हींग के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन। तो ये रहा एक चम्मच और ये थोड़ा सा और था उसको भी मैं डाल रही हूँ, लगभग दो चम्मच, छोटे चम्मच से दो चम्मच मैं इसमें बेसन डाल रही हूँ और इन सबको हम चलाएंगे। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कुटी हुई अदरक, उसके बाद बारीक कटी हरी मिर्च, मिक्स करेंगे इसको। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा काला नमक, जो कि स्टफिंग में बहुत ही अच्छा फ्लेवर लाता है। और इन सबको मिक्स करके अब हम इसमें डाल रहे हैं टेस्ट के हिसाब से नमक और सबको अच्छे से मिलाएंगे। और मिलाने के बाद मैं यहीं पे डाल रही हूँ, ये बॉईल किए हुए आलू थे, उसको मैश करके मैंने मैशर से अच्छे से रख लिया था, तो वो मैं डाल रही हूँ इसमें। और इन सबको अच्छे से मैश करेंगे आलू के साथ, ताकि सब अच्छे से मिक्स हो जाए। और मैं इसमें डाल रही हूँ अब धनिया पत्ता, जो कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर लाता है किसी भी चीज़ में डालने पे, तो वो डाल रहे हैं। तो इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे स्टफिंग हमारी रेडी है। तो चलिए अब हम इसका आटा तैयार करते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने लिया है आटा, आप चाहें तो इसे मैदे से भी बना सकते हैं। तो इसमें मैं डाल रही हूँ नमक। इसके बाद अब इसमें मैं डाल रही हूँ अजवाइन।
और अब हम इसमें मोयन देंगे। तो मोयन इसमें बहुत अच्छे से डालिएगा क्योंकि हमको खस्ता बनाना है कचौरी को। और मोयन घी से ही डालें, घी से बहुत ज़्यादा खस्ता अच्छा बनता है। अगर आप इसको ऑयल से मोयन देंगे तो वो ज़्यादा खस्ता नहीं बनेगी। तो इसको अच्छे से मसल मसल के हाथों से चारों तरफ आटे में मिक्स करेंगे हम, ताकि अच्छे से मोयन चारों तरफ मिक्स हो जाए। तो ये देखिए ये बंधने लगा है। तो मोयन हमारा डल चुका। अब हम इसका आटा लगाएंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका आटा लगाएंगे। इसका आटा हमें मीडियम लगाना है, ना ही हमें ज़्यादा सॉफ्ट चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा सख्त चाहिए। तो ये देखिए कुछ इस तरह से। और इसको हम दे रहे हैं अब 10 मिनट रेस्ट। तो इसको ढक के रख देंगे। अब यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं हमारे। अब यहाँ पे एक बार फिर से आटे को हम अच्छे से मसल के चिकना कर लेंगे। अब हम इसकी लोई बना लेंगे। तो लोई हमारी बन चुकी है। अब हम स्टफिंग करेंगे। तो स्टफिंग के लिए देखिए ये एक लोई ले रही हूँ मैं, और इसको हम ऐसे हाथों से दबाते हुए एक कटोरी का शेप देंगे ऐसे, ये देखिए। और इसको हम जो आलू था हमारा उसको भी हम गोल कर लेंगे, एक छोटा सा बॉल टाइप का, और इसके अंदर डालेंगे। और ये देखिए ऐसे हम इसको स्टफ़ करेंगे, ऐसे हाथों से दबाते हुए इसको ऊपर जॉइंट करें और एक्स्ट्रा आटा जो थोड़ा सा है उसको निकाल लेंगे हम। फिर इसको हाथों से दबाते हुए इसको थोड़ा चपटा करेंगे, क्योंकि कचौरी है, इसको बेलना नहीं है, थोड़ा चपटा कर देना है। तो इसको तलने के लिए मैंने रखा है गैस पे पैन, उसमें मैंने ऑयल डाल दिया था, जो कि ऑयल हमारा बहुत अच्छा गर्म हो चुका है। तो इसको हम कर रहे हैं लो फ्लेम पे। इसको हमें लो टू मीडियम पे ही तलना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना तलें, ये क्रिस्प नहीं होगा। तो इसको लो टू मीडियम पे ही तलिएगा। तो ये देखिए कचौरियों को मैंने इसमें डाल दिया है। तो इसको हम दो, दो से तीन मिनट बाद ही पलटेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने लगा है। तो अब हम इसको यहाँ पे पलट रहे हैं। ये देखिए कम आंच पे आप कुछ भी फ्राई करते हैं ना तो वो क्रिस्प बहुत होता है। आप इसको अगर हाई फ्लेम पे कर देंगे, ये जल्दी से इसका कलर तो चेंज हो जाएगा, लेकिन अंदर से ये, ये बिल्कुल भी क्रिस्प नहीं होगा। तो इसको लो टू मीडियम पे ही तलें और इसको हमें गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। तो ये देखिए कचौरी हमारी लगभग हो चुकी है, इसका कलर एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए, तो इसे आप किसी भी चीज़ के साथ ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक Share Subscribe ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.